Hello friends, exam Adda 3.0 में आपका स्वागत है। जैसा कि आपने पीछे वीडियो में मेरा देखा होगा कि हमने कोशिका का वन लाइनर प्रश्न डिस्कस किया था और हम आज आपको कोशिका का ही वस्तुनिष्ठ प्रश्न को डिस्कस करेंगे विथ एक्सप्लेनेशन। तो आइए हम शुरू करते हैं। अगर आपने पिछले वीडियो को हम मेरा नहीं देखा है तो उसे ज़रूर देखें और इससे बहुत ही आपको बेनिफिट होगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। चलिए सबसे पहले हम कोशिका के बारे में जानते हैं। कोशिका होता क्या है? तो कोशिका का अंग्रेजी शब्द सेल होता है, जो लैटिन शब्द सेलुला से मिलकर बना हुआ है, जिसका अर्थ होता है एक छोटा सा कमरा। कोशिका शब्द को सबसे पहले प्रयोग वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में प्रयोग किया, जिन्हें kosika vigyan का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ साइटोलॉजी कहा जाता है। पहला क्वेश्चन, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। पहला ऑप्शन है लाइसोसोम, राइबोसोम, न्यूक्लियोसोम, गोल्जी काय। इसका सही आंसर है लाइसोसोम। लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली कहते हैं, सुसाइड पाउच ऑफ सेल कहते हैं, आत्मघाती बैग कहते हैं, सुसाइड बैग ऑफ सेल कहते हैं। लाइसोसोम यह क्या होता है? तो लाइसोसोम एंजाइम का एक गोलाकार थैली होता है जिसमें आरएनए, DNA, प्रोटीएज और फास्फेज नामक एंजाइम उपस्थित होता है। अब डिस्कस करते हैं राइबोसोम। तो राइबोसोम क्या होता है? यह एक जटिल संरचना वाला सूक्ष्मतम कण होता है जो प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका में पाई जाती है। यह DNA और आरएनए प्रोटीन के संयोजन से निर्मित होता है। तीसरा न्यूक्लियोसोम। न्यूक्लियोसोम क्या होता है? यह क्रोमेटिन की संरचनात्मक इकाई होती है जिसमें DNA और हिस्टोज होता है। गोल्जी काय यह कोशिका का मुख्य श्वसन अंग होता है जो लाइसोसोम के निर्माण में सहायक होता है। दूसरा क्वेश्चन, सेल कोशिका नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो कोशिका नाम सबसे पहले रॉबर्ट हुक ने दिया था। ये प्रश्न सबसे पहले हमने किया है, रॉबर्ट हुक ने कोशिका नाम सबसे पहले दिया था, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में दिया था, जिन्हें jiovigyan का जनक कहा जाता है। इन्होंने मधुमक्खी के छत्ते के समान संरचना देखा, जिस संरचना को कोशिका नाम दिया। और एक है ल्यूवेनहॉक। ल्यूवेनहॉक ने सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में जल में जीवित कोशिका का खोज किया, यानी जल में जीवित कोशिका की खोज किसने किया है? ल्यूवेनहॉक ने।
क्वेश्चन नंबर थ्री, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज सर्वप्रथम किसने किया? ऑप्शन नॉल एवं रस्का ने, श्रावण और स्लाइडेन ने, फ्लेमिंग और ब्राउन ने, वाटसन और क्रिक ने। तो इसका सही आंसर है नॉल और रस्का ने। नॉल और रस्का ने ही सबसे पहले इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज किया था। एक ऑप्शन है स्लाइडन और स्वान ने। तो स्लाइडन और स्वान ने सबसे पहले अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में कोशिका सिद्धांत को दिया था। दूसरा ऑप्शन है वाटसन और क्रिक ने। वाटसन और क्रिक ने उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में DNA के द्विकुंडलित संरचना को प्रस्तुत किया था। क्वेश्चन नंबर चार, गुणसूत्र शब्द सर्वप्रथम किसने प्रयोग किया? तो ऑप्शन है हॉफमिस्ट, वाल्डेयर, सूटर और वैगनर। तो इसका सही प्रयोग, सही आंसर है वाल्डेयर ने। वाल्डेयर ने ही गुणसूत्र शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया। गुणसूत्र होता क्या है तो इसके बारे में हम डिस्कस करते हैं। गुणसूत्र यह क्रियात्मक भाग होता है जीन, इसका क्रियात्मक भाग को जीन कहते हैं। मनुष्य में तेईस जोड़े मतलब छियालीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। इसमें बाईस गुणसूत्र प्लस एक्स वाई के संयोग से लड़का का निर्धारण होता है। मीन्स बाईस प्लस एक्स वाई, एक्स वाई मिलता है तो लड़का का निर्धारण होता है। और अगर बाईस प्लस बाईस plus X Y X X मिलता है तो लड़की का निर्धारण होता है। फाइव, अंतःप्रद्रव्यी जालिका इंडोप्लाज्मिक रिटिसेंट की खोज किसने किया है? ऑप्शन है सूटर, पोर्टन, वाटसन और रॉबर्टसन। इसका सही आंसर है पोर्टन। पोर्टन ने अंतःप्रद्रव्यी जालिका इंडोप्लाज्मिक रिटिसेंट की खोज किया है। तो अंतःप्रद्रव्यी जालिका होता क्या है? यह नलिकाओं और चपटी थैलियों का एक संजाल होता है जो दो भागों में बांटा गया है। इसको दो भागों में बांटा गया है। पहला है अंतःप्रद्रव्यी जालिका, जो चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, और एगो खुदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका। चिकनी अंतःप्रद्रव्यी जालिका में क्या होता है? यह कार्बोहाइड्रेट और लिपिड का संश्लेषण करता है। और खुदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका, खुदरी अंतःप्रद्रव्यी जालिका कोशिका झिल्ली और प्रोटीन का संश्लेषण करता है।
चिकनी सतह वाली अंतःप्रद्रव्यी जालिका। यह कार्बोहाइड्रेट और लिपिड का संश्लेषण करता है और खुरदरी वाले कोशिका झिल्ली और प्रोटीन का संश्लेषण करता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जीव द्रव प्रोटोप्लाज्म जीवन की भौतिक आधार है, यह किसने दिया है? ऑप्शन है हेनरी, लैमार्क, हक्सले, ट्रेविरेनस। तो इसका सही आंसर है हक्सले। हक्सले ने जीव द्रव जीवन की भौतिक आधार कहा है। तो जीव द्रव होता क्या है? तो जीव द्रव के बारे में हम जानते हैं। जीव द्रव कोशिका द्रव और केंद्रक द्रव को मिलाकर जीव द्रव बनता है। बनता कैसे है? तो कोशिका द्रव और केंद्रक द्रव मिलकर जीव द्रव बनता है। जीव द्रव अगर ये पूछा जाए जीव द्रव शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया, तो सबसे पहले प्रयोग किया है पुरकिंजे नामक वैज्ञानिक ने सबसे पहले प्रयोग किया है। Next question number seven, DNA के द्विहेलिक्स प्रारूप को पहली बार किसने प्रस्तावित किया था? वाटसन और क्रिक, फिशर और हाल्डार ने, लैमार्क और डार्विन ने किया, ह्यूगो डी ब्रिज ने किया था। इसका सही आंसर है वाटसन और क्रिक ने। वाटसन और क्रिक ने उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में DNA के द्विहेलिक्स प्रारूप या तो DNA के द्विकुंडलित संरचना को प्रस्तुत किया है। इसके लिए उन्हें उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में नोबेल प्राइज़ भी दिया गया। यहाँ ऑप्शन नंबर फोर में है हुंगो डी ब्रिज, तो हुंगो डी ब्रिज उत्परिवर्तन के सिद्धांत को दिया है। Next question number eight, question number eight में है माइटोकॉन्ड्रिया किसमें उपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित किसमें होता है? ऑप्शन है ईस्ट, कवक, जीवाणु और हरे शैवाल। माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? तो अनुपस्थित किसमें होता है? तो इसका सही आंसर है जीवाणु। जीवाणु में माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है। उपस्थित किसमें किसमें होता है? तो ईस्ट में उपस्थित होता है, कवक में उपस्थित होता है और हरे शैवाल में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया होता क्या है इसके बारे में हम जानते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया होता क्या है इसके बारे में हम जानते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया की खोज 1890 ईस्वी में वैज्ञानिक अल्टमैन ने किया था। इसका आकार और आकृति परिवर्तनशील होता है। यह दोहरी झिल्ली से घिरा हुआ एक कोशिकांग होता है जो यूकैरियोटिक और कोशिकाओं के कोशिका द्रव में उपस्थित होता है। ये बताए थे यह किसमें उपस्थित होता है? तो ईस्ट में उपस्थित होता है, कवक में होता है और हरे शैवाल में माइटोकॉन्ड्रिया उपस्थित होता है।
जीव द्रव शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? तो जीव द्रव शब्द का प्रयोग सबसे पहले पुरकिंजे ने किया था। यह भी बताया जीवन की भौतिक आधार किसे कहा जाता है? तो जीवन की भौतिक आधार कहा जाता है जीव द्रव को, जिसे हक्सले ने बताया। क्वेश्चन नंबर टेन, कोशिका कोशिका द्रव cytoplasm में उपस्थित महीन शाखित झिल्लीदार और अनियमित नलिकाओं का घना जाल कहलाता है। गोल्जी काय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, अंतःप्रद्रव्यी जालिका। तो इसका सही आंसर होता है अंतःप्रद्रव्यी जालिका। अंतःप्रद्रव्यी जालिका के बारे में हमने पिछले क्वेश्चन में बता दिया कि अंतःप्रद्रव्यी जालिका होता क्या है। यह दो प्रकार का होता है, चिकनी सतह का अंतःप्रद्रव्यी जालिका और खुरदरी सतह का अंतःप्रद्रव्यी जालिका। खुरदरी सतह का अंतःप्रद्रव्यी जालिका कोशिका झिल्ली और प्रोटीन का संश्लेषण करता है और चिकनी सतह वाला अंतःप्रद्रव्यी जालिका कार्बोहाइड्रेट और लिपिड का संश्लेषण करता है। अब माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में डिस्कस करते हैं। तो इसके बारे में भी बताया कि इसका खोज 1890 ईस्वी में वैज्ञानिक अल्टमैन ने किया, जो ईस्ट, कवक, हरे शैवाल में उपस्थित होता है। अब बात करते हैं राइबोसोम। तो राइबोसोम या आरएनए और प्रोटीन के संयोग में से निर्मित होता है, वह कहते हैं राइबोसोम। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सबसे छोटी कोशिका कौन सी होती है? तो ऑप्शन है माइक्रोप्लाज्म, अमीबा, श्वेत रक्तकण और लाल रक्तकण। तो इसका सही आंसर है माइकोप्लाज्म। माइक्रोप्लाज्म को सबसे छोटी कोशिका कहा जाता है। माइक्रोप्लाज्म होता क्या है? तो यह छोटी आकार का एक प्लाज्मा होता है जो 10 एम एम का लगभग बराबर होता है, 10 एम एम होता है। ऑप्शन नंबर दूसरा अमीबा। अमीबा क्या होता है? तो अमीबा यह सूक्ष्म प्राणी होता है जिसका जाति नदी, तालाब, मीठे पानी, समुद्र आदि में पाया जाता है। ऑप्शन नंबर डब्ल्यू बी सी और R B C, W B C और R B C, W B C और आर बी सी यह मुख्यतः रक्त में पाया जाता है। रक्त में आर बी सी, प्लेटलेट्स और डब्ल्यू बी सी पाया जाता है। आर बी सी की मात्रा सबसे ज़्यादा, उससे कम प्लेटलेट्स और सबसे कम डब्ल्यू बी सी होता है रक्त में। इसका जीवन काल 120 दिन तक होता है आर बी सी का। डब्ल्यू बी सी का जीवन काल 3 से 4 दिन तक होता है। आर बी सी, आर बी सी का निर्माण अस्थि मज्जा में होता है, डब्ल्यू बी सी का भी निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। आर बी सी का मृत्यु प्लीहा में होता है और डब्ल्यू बी सी का मृत्यु रक्त में हो जाता है। क्वेश्चन नंबर बारह, अवर्णी लवक ल्यूकोप्लास्ट मुख्यतः पाया जाता है। ऑप्शन है जड़ों की कोशिका में, तनों की कोशिका में, पत्ती के कोशिका में और फूलों की कोशिका में। तो इसका सही आंसर होता है जड़ों की कोशिका में। जड़ों की कोशिका में अवर्णी लवक पाई जाती है ल्यूकोप्लास्ट। यह पौधे के जड़ों में कोशिका में पाए जाने वाला एक छोटा सा जीव होता है जो पौधे में स्टार्च, प्रोटीन, लिपिड जैसे खाद्य पदार्थों का संग्रह करता है। क्वेश्चन नंबर तेरह, फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान करता है। ऑप्शन है ल्यूकोप्लास्ट, क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट और टोनोप्लास्ट। दो विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान करता है तो वह होता है क्रोमोप्लास्ट। क्रोमोप्लास्ट होता है जो पौधे में विभिन्न प्रकार के आकर्षक रंग प्रदान करता है। अब आ गया ल्यूकोप्लास्ट। ल्यूकोप्लास्ट क्या करता है तो ये हमने बता दिया कि यह एक छोटा सा जीव होता है जो स्टार्च, प्रोटीन, लिपिड जैसे खाद्य पदार्थों को संग्रह करता है। क्रोमोप्लास्ट हो गया, इसका आंसर है क्रोमोप्लास्ट। क्लोरोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट क्या होता है? यह महत्वपूर्ण, इसका महत्वपूर्ण कार्य होता है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन का संश्लेषण करना और प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करके रासायनिक ऊर्जा में बदलना इसका मुख्य कार्य होता है। क्वेश्चन नंबर चौदह, कौन सी कोशिका है, कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका में विभेदित करता है? ऑप्शन है राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, सेंट्रियोमीटर और सेंट्रियोल। तो इसका सही आंसर है सेंट्रियोल। सेंट्रियोल होता है जो जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका में विभेदित करता है। बाकी हमने राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, बाकी सारा को हमने डिस्कस कर लिया। अब क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह, कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? ऑप्शन है श्वसन, उत्सर्जन, प्रोटीन संश्लेषण, कार्बोहाइड्रेट संश्लेषण। तो कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में कार्य संपादित नहीं होगा, नहीं होगा तो प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा, क्योंकि प्रोटीन संश्लेषण में राइबोसोम बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल करता है। और अगर अनुपस्थिति रहेगा, राइबोसोम की अनुपस्थिति रहेगा तो अनुपस्थिति रहेगा तो ये कार्य संपादित हो जाएगा। होने वाला कार्य क्या है? श्वसन है, उत्सर्जन है, कार्बोहाइड्रेट संश्लेषण, ये सारा अनुपस्थिति में कार्य हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह, यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर देता है तो कोशिका का कौन सा कार्य नहीं होगा, नहीं होने वाला कार्य? तो भोजन का अवशोषण, भोजन का ऑक्सीकरण, भोजन का पाचन, भोजन का अवशोषण। तो इसका सही आंसर है भोजन का ऑक्सीकरण। अगर माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर देता है तो कार्य नहीं होगा, नहीं होने वाला काम है भोजन का ऑक्सीकरण, और हो जाएगा। माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद भी कर देगा तो भोजन का अवशोषण होने लग होते ही रहेगा, भोजन का पाचन होते रहेगा, भोजन का अवशोषण होते रहेगा, ये सारा काम होते रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, कौन सा कोशिकांग केवल पादप कोशिका में पाई जाती है? ऑप्शन है कोशिका भित्ति, लवक, रिक्तिकाएँ, उपयुक्त में से सभी। तो इसका सही आंसर है कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति कोशिकांग केवल पादप कोशिका में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, अट्ठारह में कोशिकीय श्वसन को सक्रिय स्थल होता है गोल्जिकाय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम, लाइसोसोम। इसका सही आंसर है माइटोकॉन्ड्रिया। माइटोकॉन्ड्रिया श्वसन में सक्रिय स्थल होता है। बाकी सब हमने डिस्कस कर दिया, राइबोसोम, लाइसोसोम, ये सारा हमने पहले ही डिस्कशन कर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, कोशिका को निश्चित रूप प्रदान करता है। ऑप्शन है कोशिका भित्ति, कोशिका झिल्ली, केंद्रिका, गोल्जिका। इसका सही आंसर है कोशिका भित्ति। कोशिका भित्ति होता है जो कोशिका को निश्चित रूप प्रदान करता है। क्वेश्चन नंबर बीस, बीस है लाइसोसोम होता है। लाइसोसोम क्या होता है? ऑप्शन है पाचन केंद्र, श्वसन केंद्र, मल विसर्जन केंद्र, ऊर्जा केंद्र होता है। इसका सही आंसर है पाचन केंद्र। पाचन केंद्र क्या होता है? तो पाचन केंद्र लाइसोसोम होता है। ओके फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और ये भी बताएं कि अगले टॉपिक में आपको किस किस टॉपिक पर क्वेश्चन चाहिए। और वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thank you, धन्यवाद।